हेलो बच्चों, ये आपके नाइन्थ क्लास का सेकंड लेक्चर है, ठीक है। The particle of matter have space between them, कि जो मैटर के जो पार्टिकल होते हैं उनके बीच में स्पेस होता है, मतलब कि जगह होती है, ठीक है। The space between the particle of matter can be shown by performing the following experiment by using water and sugar. इस कि भाई जो पार्टिकल होते हैं उनमें स्पेस होता है, ये हम एक एक्सपेरिमेंट के द्वारा आपको समझाएँगे। और ये एक्सपेरिमेंट ऐसा है कि जो आप घरों में करते हो, ठीक है, जैसे नींबू पानी हो गया, ठीक है, ये उसी का ही एग्जाम्पल है, वही एक्सपेरिमेंट है। देखो आगे क्या, take a hundred M L beaker, एक हंड्रेड एम एल का बीकर लीजिए आप, ठीक है। फिर उसके बाद fill half the beaker with water and mark the level of water. तो उस, उसके बाद आपको क्या करना है, उसमें हाफ मतलब पचास एम एल में उसको वाटर को पचास एम एल वाटर को बीकर में डाल देना है, ठीक है। जो आपने हंड्रेड एम एल का जो बीकर लिया था उसको हाफ फिल कर लेना है, ठीक है। And the mark the level of water, और फिर उसका जो लेवल है ना वाटर का, उस पर आपको एक मार्क कर देना है, निशान कर देना है, ठीक है। Dissolve some sugar with the help of a glass rod. अब उसके बाद क्या कीजिएगा, इसमें पचास ग्राम आप शुगर चीनी को डिजोल्व कर दीजिए, ठीक है, चीनी को उसमें घोल दीजिए, ठीक है। चीनी को आपको क्या करना है, डिजोल्व करना है, ठीक है। We will find that the level of the sugar solution in beaker is at the same mark where the water level was initially in the beaker. अच्छा देखोगे आपने, वी विल फाइंड दैट, हम क्या पाते हैं भाई, जो लेवल था ना, जो देखो हमने भाई पानी रख लिया हुआ था हाफ, ठीक है, और फिर उसके बाद हमने चीनी भी डाल दी उसमें पचास ग्राम, लेकिन जो वाटर का जो लेवल था वो तो उतना ही था, ठीक है। भाई हमने पचास ग्राम चीनी भी डाल दी तो उसका वाटर का लेवल तो बढ़ना था, लेकिन बढ़ा क्यों नहीं? तो एक कन्फ्यूजन हो गया ना यहाँ पे कि भाई हमने तो पचास ग्राम इसमें कुछ डाला, पचास ग्राम हमने इसमें चीनी डाली, शुगर डाला, और वाटर का लेवल था बढ़ना था, लेकिन वाटर का लेवल नहीं बढ़ा। क्यों नहीं बढ़ा? ठीक है, अब इसका कारण ये है कि जो पानी होता है उसके बीच में स्पेस होते हैं छोटे, मतलब कि जो पानी के बीच में स्पेस होते हैं, ठीक है। और जो आपका, जो आपने शुगर डाली थी वो क्या हो गया, उसमें जाके स्पेस में जाकर डिजोल्व हो गई, ठीक है। इसलिए जो पानी का जो मार्ग था वो वहीं पे था, पानी का लेवल ना तो ऊपर ऊपर ही जाना था भाई, देखो उसमें कुछ डाल रहे तो ऊपर ही जाना था, तो वो ऊपर नहीं गया, क्योंकि जो वाटर है उसके बीच में क्या है, स्पेस है, और स्पेस होने के कारण जो चीनी के जो कण है वो कहाँ पर चले गए, चीनी के जो पार्टिकल है वो कहाँ पर चले गए, पानी में चले गए, मतलब पानी के जो बीच में जो स्पेस है उसमें चले गए, ठीक है। देख लो, when sugar is dissolve in water it crystal separate into very fine particle, these particle of sugar go into space between the various particle of water due to which there is no change in the volume of water on dissolving sugar in it. वही बात बता रखी है कि भाई जो उसका वाटर का जो लेवल है वो चीनी डिजोल्व करने के बाद उसका लेवल नहीं बढ़ता है, ठीक है। ये मैंने आपको बता दिया कि भाई जो पानी होता है उसके अंदर क्या होता है, स्पेस होता है, और स्पेस होगा तो जो पानी के जो पार्टिकल है वो वहाँ पे चले जाएँगे, ठीक है। उसके बाद the particle, तीसरा पॉइंट देखो, the particle of matter are constantly moving. अच्छा देखो, इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल आपको मैं बताता हूँ। जैसे आप कहीं, जैसे अगरबत्ती जलती है, ठीक है, अगरबत्ती एक कमरे में जलती है, लेकिन आप दूर से ही बता देते हो कि भाई कहीं पे अगरबत्ती की जो खुशबू आ रही है कहीं पे, तो आप बता देते हो। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि देखो ऑब्जेक्ट तो वहाँ पे रखा है, दूर रखा है आपसे, लेकिन जो अगरबत्ती के जो पार्टिकल हैं वो क्या हो रहे हैं, कंटिन्यू मूव कर रहे हैं, ठीक है। तो जो मैटर के जो पार्टिकल हैं वो कंटिन्यू मूव करते रहते हैं। ऐसे ही जैसे आप किसी होटल के पास जाते हो तो वहाँ पर आपको खाने की जो खुशबू होती है वो आपको आ जाती है, ठीक है, पता चल जाता है कि भाई यहाँ पे खाना बन रहा है, इधर होटल, मतलब आपको जो पार्टिकल ऑफ मैटर है वो कॉन्स्टेंटली मूव करते हैं, ठीक है। और इसका एक एग्जांपल और हमने और करवाया था, पोटासियम परमैंगनेट वाला ऊपर करवाया था ना, पोटासियम परमैंगनेट वाला जो फर्स्ट पॉइंट में करवाया था, पोटासियम परमैंगनेट वाला, ठीक है। जब देखो एक पोटासियम परमैंगनेट को हम एक हॉट वाटर में डिजोल्व करते हैं और एक कोल्ड वाटर में डिजोल्व करते हैं, ठीक है। जब हॉट वाटर में डिजोल्व करेंगे तो क्या होगा, जल्दी से डिजोल्व हो जाएगा, ठीक है। और जब उसको कोल्ड वाटर में डिजोल्व करेंगे तो उसको में टाइम लगेगा, ठीक है। तो और ये जो एक्सपेरिमेंट है ये मैंने इस, इस एक्सपेरिमेंट की video भी डाल रखी है, ठीक है, एक, एक सेपरेट एक्सपेरिमेंट नेम से फर्स्ट video डाल रखी है, आप उसमें भी चेक कर सकते हो, ठीक है। If we carry out the experiment by using hot water in the beaker we will find that the water turn purple at fast rate, ठीक है। वही बात बता रहा है कि भाई जो हॉट वाटर होता है उसमें जो पर्पल कलर होता है वो फास्ट तेज़ी से हो जाता है, ठीक है। This is because, ऐसा क्यों होता है, देखो ऐसा इसलिए होता है, on heating the particle of water, जब हम हीट करते हैं पार्टिकल ऑफ वाटर, जब हम वाटर के पार्टिकल को हीट करते हैं that of potassium permanganate gain kinetic energy. तो जो पोटासियम परमैंगनेट होता है वो क्या कर लेता है, काइनेटिक एनर्जी को प्राप्त कर ले, मतलब काइनेटिक एनर्जी उसमें आ जाती है, ठीक है। और काइनेटिक एनर्जी कब बढ़ती है, काइनेटिक एनर्जी जब बढ़ती है जब हम किसी की चीज़ का टेम्परेचर बढ़ाते हैं, टेम्परेचर बढ़ेगा। अच्छा देखो यहाँ पे हीटिंग क्या हुआ है, हीटिंग क्या हुआ है तो क्या हुआ है, टेम्परेचर इंक्रीज हुआ है, और टेम्परेचर इंक्रीज हुआ है तो यहाँ पे क्या इंक्रीज हो गया, काइनेटिक एनर्जी हो गया, ठीक है। और काइनेटिक इंक्रीज हुआ होगा होगी तो क्या होगा, वो मूव फास्ट करेगी, ठीक है। And due to fast movement they mix into each other more quickly, और इस फास्ट मूवमेंट के कारण वे जल्दी से आपस में घुल जाते हैं, ठीक है। ये मैंने video डाल रखी है वैसे आप एक्सपेरिमेंट की, ठीक है। उसके बाद है the particle of matter attract each other. देखो अब ये तो आप, अ, सिंपल सा एग्जांपल है इसका कि भाई जो पार्टिकल होता है मैटर को आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। जैसे देखो सॉलिड है, सॉलिड में देखो जैसे सॉलिड के जो पार्टिकल होते हैं वो कैसे आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करके रखते हैं, ठीक है। तो देखो there are some force of attraction between the particle of matter which bind together, ठीक है। ये कह रहा है कि भाई जो there are some.